हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम लेकर आए हैं fill in the blank question. अभी तक हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर आ रहे थे जिसमें तुक्का मारने को भी होता था, क्वेश्चन नहीं आया तो भी आप बनाने की कोशिश करते थे। लेकिन अगर आप अच्छी तरह से तैयारी कर लिए हैं और फिल इन द ब्लैंक को अगर आप बढ़िया से भर देते हैं, अच्छी तरह से आप भर देते हैं, तो समझा जाता है कि आपकी तैयारी जो है वो बहुत ही उम्दा तरीके से हुई है। चलिए हम शुरू करते हैं fill in the blank question. आज हम पचास पचपन क्वेश्चन लेने वाले रहेंगे, उसके बाद हम अगले इसी तरह से हम और आगे लेकर आते रहेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। साथ ही वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें, कमेंट अवश्य करें। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, fill in the blanks. Question number one, संचालन समय सारणी सीओएम एवं डैश के संयुक्त हस्ताक्षर से जारी किया जाता है। Working time table is issued with the joint signature of COM and dash. तो किन के द्वारा जारी किया जाता है? तो पीसीओएम होना चाहिए, पीसीओएम इसको कीजिए, पीसीओएम प्लस सीपीटीएम, पीसीओएम एवं सीपीटीएम के संयुक्त हस्ताक्षर से डब्ल्यूटीटी जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, सामान्य एवं सहायक नियम में पुस्तिका में कितने अध्याय हैं? डैश अध्याय हैं। There are dash chapters in the book of G and S R. तो यह जो है एटीन चैप्टर है, अठारह चैप्टर है, अठारह अध्याय जी एंड एस आर में है। नेक्स्ट लेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, दुर्घटना नियमावली में डैश अध्याय है। दुर्घटना नियमावली में आठ अध्याय है, एट चैप्टर्स है। There are dash chapter, eight chapter in the accident manual. Next question number four, प्रस्थान स्टेशन पर एयर ब्रेक प्रणाली से सुसज्जित सवारी गाड़ी के इंजन एवं ब्रेकयान में पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर एवं डैश प्रेशर की मात्रा होनी चाहिए। तो इंजन में जो है कितना होगा? पाँच के जी, और ब्रेकयान में कितना होना चाहिए? तो four point eight K G पर सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए। Amount of air pressure in the engine and brake van of a passenger train at the starting station shall be 5.0 kg per centimeter square and 4.8 kg per centimeter square. Next question number five, मालगाड़ी के इंजन में डैश एम एम तक फ्लैट टायर की सीमा अनुमत है। तो फ्लैट टायर जो होता है कितना, कोचिंग व्हीकल में जानते हैं कि 50 होता है और गुड्स व्हीकल होता है उसमें 60 एम एम तक होता है। तो यहाँ मालगाड़ी के इंजन पूछा है, मालगाड़ी से कोई मतलब नहीं, इंजन से हमको पकड़ना है। इंजन से क्या है, इंजन कोचिंग के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पचास एम एम आंसर होगा। डैश एम एम ऑफ, तो यहाँ फिफ्टी एम एम हो जाएगा। Fifty M M of flat tyre is permitted in the locomotive of a goods train. Next question number six, जब गाड़ी उल्लंघन चिन्ह साफ करके खड़ी हो तो गार्ड स्टेशन मास्टर को दिन में हाथ और रात में डैश सिग्नल प्रदर्शित करेगा। तो रात में क्या करता है, रात में सफेद बत्ती सिग्नल दिखाएगा, सफेद बत्ती।
सफेद बत्ती सिग्नल बताएगा। Guard shall show hand by day and white light by night to the SM if the train is standing clearing of hauling mark. Next question लेंगे। सतर्कता संकेतक गति संकेतक से समतल जगह पर डैश मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। Caution indicator is placed at a distance of dash metre from the speed indicator on a plane level. तो प्लेन लेवल पर देखे थे हम लोग कि वह कितने मीटर पर होता है, तो 800 मीटर पर होता है। कहाँ से? अवरोध से, अवरोध से जहाँ जो ऑब्स्ट्रक्शन था वहां से। लेकिन 30 मीटर पहले क्या होता है, गति संकेतक लगाया जाता है, तो इसमें 30 हम माइनस कर देंगे, कितना हो जाएगा? 770, seven hundred seventy, seven hundred seventy. अगर आप हमारा वीडियो जो है गति संकेतक जो इंजीनियरिंग बोर्ड से संबंधित हमने बताया है उसमें जाके देखिए, हमने बहुत अच्छी तरह से उसे समझाया है। आप उसे डिटेल्स के साथ जान सकते हैं और उसे अच्छी तरह से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, ए क्लास ओडीसी की अधिकतम गति क्या होती है? तो ए क्लास ओडीसी की अधिकतम गति सामान्य होता है या फिर कह सकते हैं कि सेक्शनल स्पीड होता है। सेक्शनल जो गति होती है, सेक्शनल स्पीड, उस खंड की जो गति होती है वही होता है सेक्शनल स्पीड, सामान्य या फिर sectional speed. Maximum speed of A class ODC is sectional speed या फिर नॉर्मल। बी क्लास का क्या होता है? बी क्लास का 40 होता है। सी क्लास का क्या होता है? 25 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, गाड़ी का काइट साइडिंग में प्रवेश डैश प्रकार की दुर्घटना है। Train entering into sand hump is a dash type of accident. तो ये क्या है? एक सांकेतिक दुर्घटना है, सांकेतिक प्रकार की दुर्घटना है, सांकेतिक, यह इंडिकेटिव इंग्लिश में कह सकते हैं, indicative type of accident. Next question number 10, अधिकतम अनुमेय गति डैश द्वारा निर्धारित किया जाता है। Maximum permissible speed is determined by CRS, CRS के द्वारा यह निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट, साढ़े आठ में एक के कर्व वाले स्विच टर्नआउट में गाड़ी गुजरते समय अधिकतम गति डैश होती है। Maximum speed while running through over one in eight and half turnout with curve switch is fifteen K M P H. कितना होता है? फिफ्टीन के एम पी एच, पंद्रह के एम पी एच इस समय पर गति होता है, फिफ्टीन के एम पी एच, पंद्रह के एम पी एच। नेक्स्ट आ गया कॉशन बोर्ड स्टॉप बोर्ड से डैश मीटर की दूरी पर लगाते हैं। तो यहाँ स्टॉप बोर्ड है तो दूरी ज्यादा रहेगा, उस समय पर क्या हो जाएगा कि अवरोध से यह 1200 मीटर पर होता है स्टॉप बोर्ड जो रहता है। तो यहाँ अवरोध अगर है तो यहाँ से 1200 मीटर पर कॉशन बोर्ड लगेगा। तो उस समय पर यहाँ स्टॉप बोर्ड से पूछा तो अवरोध से 30 मीटर पहले यह लगता है, तो यहाँ से 1200 में से हम 30 को माइनस कर देंगे, फिर क्या हो जाएगा 1170 मीटर आंसर हो जाएगा। आंसर यहाँ कितना होगा, कॉशन बोर्ड स्टॉप बोर्ड से 1170 मीटर की दूरी पर लगाते हैं। Caution board is placed at a distance of 1170 metres from the stop board. Next question number 13, चलती हुई सामग्री गाड़ी से गिट्टी गिराते समय गति होगा। तो पहले 8 रहता था, अभी 8 वाला पूरा क्या हो जाएगा टेन के एम पी एच हो गया, यह टेन के एम पी एच आंसर होगा।
Speed while dropping ballast from material train during run is 10 kmph. Next question लेंगे क्वेश्चन नंबर 14। सचल खंड में यदि ए मार्कर बुझा है तो सिग्नल डैश माना जाएगा। तो signal if A marker is extinguished in automatic section signal is treated as manually operated. हस्तचालित, हस्तचालित इसे कह सकते हैं हस्तचालित, जैसे manually operated, manually operated. Next question लेंगे, दो हुटर बजने का अर्थ है। दो हुटर में क्या होता है? Sound of two hooters means, दो हुटर में क्या होता है? दो हुटर के लिए एआरटी की आवश्यकता उसी स्टेशन पर, एआरटी की आवश्यकता उसी स्टेशन पर, यानी होम स्टेशन पर, उसी स्टेशन पर। तो इसमें दो तीन चार पांच होता है। एआरटी की आवश्यकता उसी स्टेशन पर, जब दो हुटर, तीन हुटर बजा तो एआरटी की आवश्यकता बाहरी स्टेशन पर, और जब चार हुटर बजता है तो एआरटी एमआरटी दोनों की आवश्यकता उसी स्टेशन पर, और पांच हुटर बजता है तो एआरटी और एमआरबी दोनों की आवश्यकता बाहरी स्टेशन पर होता है। तो यहाँ दो का पूछा गया है तो आंसर होगा एआरटी की आवश्यकता उसी स्टेशन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 16। एमएयूक्यू सिग्नल व्यवस्था में ब्लॉक ओवरलैप डैश होता है। Block overlap in MAUQ signalling system is dash metre. तो मल्टी एस्पेक्ट अपर क्वाड्रेंट पूछा गया है, यहाँ पर 180 मीटर होगा क्योंकि मल्टी एस्पेक्ट का है, एमएसीएल जैसा ही होता है, 180 मीटर होगा। ब्लॉक ओवरलैप, सिग्नल ओवरलैप कितना होगा? सिग्नल ओवरलैप 120 मीटर होगा। तो यहाँ पूछा गया क्या? पूछा गया है ब्लॉक ओवरलैप, यह 180 मीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, अस्थायी गति प्रतिबंधों की जानकारी डैश में होती है। Information of permanent speed restriction is provided in dash. यह किसमें होता है? डब्ल्यूटीटी में होता है, वर्किंग टाइम टेबल में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 18, गाड़ी विखंडन होने पर गार्ड दिन में डैश सिग्नल बताएगा। गाड़ी जब विखंडित हो जाता है, ट्रेन पार्टिंग होता है, तो क्या करता है? हरी झंडी ऊपर नीचे, ग्रीन फ्लैग को यह ऊपर नीचे करके बताता है। हरी झंडी ऊपर नीचे, गार्ड विखंडन होने पर, गार्ड दिन में गाड़ी विखंडन होने पर हरी झंडी, हरी झंडी ऊपर नीचे, ऊपर नीचे करके यह बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, गाड़ी विखंडन होने पर गार्ड रात में, यही स्थिति अगर रात को होता है तो रात में सफेद बत्ती ऊपर नीचे, यहाँ लिखते हैं सफेद बत्ती ऊपर नीचे, सफेद बत्ती ऊपर नीचे करके वह सिग्नल बताएगा। In the case of train parting guard shall show white light by night, ऊपर नीचे करके वह बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 20, गाड़ी विभाजन के दौरान शेष लोड के डैश वाहनों को हाथ ब्रेक बांधे जाएंगे। In case of train dividing hand brakes of dash wagons of the remaining load are pin down. तो इसमें से 10 यूनिट या फिर जो 50% उसमें से जो अधिक हो, 10 यूनिट या 50% जितने वाहन रह गए हैं वहां पर उसमें से जो अधिक हो, जो अधिक हो।
अगर 50% है, 10 से अधिक है तो दस पर पचास परसेंट को बांधा जाएगा, लेकिन अगर 20 व्हीकल है तो 20 व्हीकल है तो 10 भी बांधा जाएगा। अगर बा-, अगर 25 व्हीकल है तो कम से कम 12-13 व्हीकल बांधा जाएगा, 50% बांधा जाएगा। लेकिन अगर 12 व्हीकल है तो पूरे 10 व्हीकल को पिन डाउन किया जाएगा, हैंड ब्रेक बांधा जाएगा। In case of train dividing hand brakes of 10 और 50% which ever is more, उसको हम पिन डाउन करेंगे। Wagon of the remaining load are pin down. Next question लेंगे, क्वेश्चन नंबर 21। पिछले स्टेशन मास्टर द्वारा अधिकृत करने पर लोको पायलट आईवीएस को ऑन में पार करते समय डैश सीटी बजाएगा। कौन सा सीटी बजाता है? Loco pilot shall sound dash whistle while passing the IVS at on after being authorised by the SM in rear. तो इसमें क्या होता है कि छोटी लंबी छोटी सीटी बजाता है, छोटी लंबी छोटी सीटी बजाता है और फिर वह गाड़ी को स्टार्ट करता है। यहाँ आंसर होगा छोटी लंबी छोटी, छोटी लंबी छोटी से कुछ लोग चश्मा सीटी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 22। नैरो गेज में पहला पटाखा अवरोध से डैश मीटर के अंतर पर लगाया जाता है। First detonator is placed at a distance of dash metre from the obstruction in narrow gauge. तो ब्रॉड गेज में क्या होता है, 600 600 10 10 पर जो है किया जाता है प्रोटेक्शन, लेकिन नैरो गेज रहता है तो पहला पटाखा 400 मीटर पर किया जाता है। 400 मीटर आंसर होगा 400 मीटर। इसमें 400 400 10 10 पर चार पटाखा लगा के प्रोटेक्शन किया जाता है। तो यहाँ पहला पटाखा पूछा गया है 400 मीटर पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 23। सहायता इंजन मांगने से पहले गाड़ी का बचाव डैश से आवश्यक है। Before demanding assisting engine train is to be protected from both direction. दोनों तरफ से, दोनों ओर से जो है प्रोटेक्शन करना जरूरी है। किसी भी ओर से इंजन आ सकता है, इसलिए दोनों ओर से प्रोटेक्शन करना जरूरी है। बोथ डायरेक्शन इंग्लिश में रहेगा तो बोथ डायरेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 24। दोहरी लाइन पर एसीएफ के दौरान पहली गाड़ी की गति, पहली गाड़ी की गति जो होता है speed of the first train during ACF. ACF means all communication failure on double line is 25 oblique 10 oblique walking speed, oblique walking speed. यहाँ 25 10 पैदल जिसे कहते हैं, तो आंसर यहाँ होगा 25 ऑब्लिक 10 ऑब्लिक पैदल। 25। इकहरी लाइन पर एसीएफ के दौरान लोको पायलट को डैश के लिए टी ऑब्लिक बी 602 दी जाएगी। During ACF, during all communication failure on single line T oblique B 602 is issued to loco pilot to dash. तो किसके लिए? टू ओपन कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन को शुरू करने के लिए, संचार व्यवस्था शुरू करने के लिए टीबी जो है 602 दिया जाता है। To open communication, communication, to open communication, संचार व्यवस्था शुरू करने के लिए लिख सकते हैं हिंदी में, तो संचार व्यवस्था शुरू करने, शुरू करने के लिए यह टी ऑब्लिक बी 602 दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, पांच बॉक्स वाहनों की शंटिंग की इंपैक्ट गति डैश होती है। शंटिंग की गति नॉर्मल क्या होता है तो 15 के एम पी एच होता है, लेकिन यह इंपैक्ट गति पूछा गया है। During shunting impact speed of five box wagon is, तो कितना होता है टू के एम पी एच होता है। आंसर यहाँ होगा टू के M P H. Next question लेंगे, question number 27, air brake युक्त सामग्री गाड़ी की ब्रेक शक्ति प्रमाण पत्र की वैधता डैश होती है। तो एयर ब्रेक वाले जो गाड़ी है, सामग्री गाड़ी मटेरियल ट्रेन के लिए पूछा गया है, validity of the brake power certificate of air brake material train. Material train की जो वैलिडिटी होता है वह 15 डेज होता है। आंसर यहाँ होगा 15 दिन। नेक्स्ट लेंगे, आपको 30 डे रहेगा लेकिन यहाँ याद रखना है 15 दिन ही होता है, 15 दिन ही आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, सतर्कता संकेतक और गति संकेतक के बीच अंतर घाट सेक्शन में डैश होता है। तो घाट सेक्शन में क्या होता है, ये समतल जगह पर जो है पहले हम लोग देखे थे तो 800 था, घाट सेक्शन में कितना हो जाएगा 930 होता है। लेकिन यहाँ गति संकेतक के बारे में पूछा गया, यह दूरी जो होता है अवरोध से होता है, 30 जो है माइनस कर देंगे तो आंसर यहाँ कितना हो जाएगा नौ सौ, 900 मीटर होगा। आंसर यहाँ होगा 900 मीटर, 900 metre. Next question number 29, गाड़ी विभाजित किए जाने पर गार्ड द्वारा लोको पायलट को डैश प्राधिकार दिया जाता है। When train is divided guard shall issue dash authority to loco pilot. तो उस समय पर गार्ड द्वारा जो अथॉरिटी दिया जाता है वो क्या होता है, T six zero nine, T oblique six zero nine. Answer यहाँ होगा T oblique six zero nine. Next question 30, पूर्ण गाड़ी आगमन रजिस्टर का नंबर डैश है। Number of the train intact arrival register is, तो उसका क्या नंबर है T oblique fourteen ten, T fourteen ten, T चौदह सौ दस जो है पूर्ण गाड़ी आगमन रजिस्टर का नंबर है। नेक्स्ट, अस्थायी इकहरी लाइन संचालन के समय जाने वाली पहली गाड़ी की गति क्या होती है। तो उस समय पर जो पहली गाड़ी अस्थायी इकहरी संचालन चल रहा है, टीएसएल वर्किंग चल रहा है, speed of first train during temporary single line working is dash K M P H, उसमें 25 के एम पी एच होता है। आंसर यहाँ होगा 25 के एम पी एच। नेक्स्ट लेंगे, फ्लैट टायर युक्त गाड़ी का सेक्शन क्लियर करते समय गति होगा। तो फ्लैट टायर जो रहता है उसके लिए to clear the section maximum speed of the train with flat tyre is dash K M P H. तो यहाँ होगा 20 के M P H. Flat tyre जब रहता है तो 20 के एम पी एच से सेक्शन को क्लियर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, गाड़ी का हेडलाइट खराब होने पर अधिकतम गति डैश होगी। Maximum speed when headlight becomes defective is, तो डिफेक्टिव होता है वह हेडलाइट, तो उस समय पर स्पीड जो होता है वह 40 के एम पी एच होता है, 40 के एम पी एच गति होता है। Next question number 34, guard को इंजन पर बुलाने हेतु लोको पायलट डैश सीटी बजाएगा। Loco pilot shall sound dash whistle to call guard to engine. तो उस समय पर दो लंबी दो छोटी सीटी बजाएगा, दो लंबी दो छोटी सीटी बुलाकर बजा करके और जो है गार्ड को ड्राइवर जो है इंजन पर बुलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे क्वेश्चन नंबर 35, केवल एक गाड़ी पद्धति में गाड़ी का बचाव डैश ओर से किया जाता है। Train is protected from dash in one train only system. One train only system है तो उस समय पर बेस स्टेशन रहता है, आधार स्टेशन रहता है, उसकी ओर से बचाव किया जाता है। बेस स्टेशन की ओर से, बेस स्टेशन की ओर से बचाव किया जाएगा, बेस स्टेशन लिखा जाएगा, station. Next question number 36, CC rake वाले मालगाड़ी में प्रस्थान स्टेशन पर डैश प्रतिशत ब्रेक पावर होना चाहिए। Brake power in the CC rake goods train at starting station shall be 100%। यह जो है सीसी रेक का जो गाड़ी है तो वहाँ जहाँ पर गाड़ी स्टार्ट हो रहा है तो उस समय पर 100% बीपीसी उसका ब्रेक पावर जो है रहना चाहिए। नेक्स्ट लेंगे क्वेश्चन नंबर 37, रोक संकेतक अवरोध से डैश मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। Stop indicator is placed at a distance of dash metres from the place of obstruction. तो यह 30 मीटर की दूरी पर लगाया, चाहे तो स्टॉप बोर्ड रहे या फिर जो है रोक संकेतक रहे या फिर जो है स्पीड इंडिकेटर रहे, जो अवरोध है उससे 30 मीटर की दूरी पर ही दोनों भी लगाया जाता है। कोई भी हो, चाहे समतल जगह हो चाहे घाट सेक्शन हो, यह 30 मीटर की दूरी पर ही लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 38, गाड़ी संचालन के दौरान खराब सिग्नल दिखे तो लोको पायलट इसकी सूचना डैश सीटी बजाकर देगा। On seeing defective signal, stop signal during train working, loco pilot will sound dash whistle to inform the same. तो इसके लिए क्या होता है, सिग्नल के जैसा ही हम याद रखेंगे, एक लंबी और दो छोटी सीटी बजाएगा, एक लंबी और दो छोटी सीटी बजाएगा और वह खराब सिग्नल के बारे में जानकारी देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 39, रात के समय हाथ सिग्नल बत्ती में लाल रोशनी उपलब्ध ना हो तो खतरा संकेत डैश प्रकार से बताएँगे। क्या करेंगे? In the के in the absence of red light in hand signal lamp, hand signal में रेड लाइट नहीं है और danger signal can be shown by, तो क्या करना है, violently waving a white light horizontally across the body, सफेद बत्ती को शरीर के आमने सामने जो है दाएँ बाएँ जोर जोर से हिलाकर बताएगा। सफेद बत्ती को जोर जोर से हिलाकर, सफेद बत्ती शरीर के सामने दाएँ बाएँ जोर जोर से, शरीर के सामने दाएं बाएं जोर से, जोर जोर से हिलाकर, जोर जोर से हिलाकर वह प्रदर्शित करेगा और इससे समझा जाएगा कि जो है रेड लाइट के वह खतरा के संकेत दे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, चिकित्सा राहत गाड़ी दोहरा निकास होने पर डैश मिनट में निकलना चाहिए। तो medical relief van shall be dispatched within dash minutes of from double exit siding. तो डबल एग्जिट साइडिंग है तो उसमें 15 मिनट है, जानते हैं। और जो सिंगल रहता है तो उसमें सिंगल एग्जिट रहता है तो उसमें सिंगल में 20 मिनट होता है और डबल रहता है उसमें जो है 15 मिनट आंसर होता है। तो यहाँ सिंगल का पूछा गया नहीं, यहाँ डबल का पूछा गया, डबल एग्जिट है तो 15 मिनट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, अस्थायी इकहरी लाइन संचालन के समय दूसरी गाड़ी की गति डैश होती है। Speed of second train during TSL working, temporary single line working is dash. तो दूसरी गाड़ी जो है वह लाइन क्लियर लेकर चलाया जाता है, इसलिए जो गति होगा वह सामान्य होगा, नॉर्मल होगा, नॉर्मल स्पीड से दूसरी गाड़ी जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन नंबर 42, एमएससीएलएस व्यवस्था में बुझे हुए होम सिग्नल के लिए लोको पायलट को पिछले स्टेशन से डैश अधिकार पत्र दिया जाएगा। और extinguished home signal loco pilot will be issued dash authority from the station in rear in MSCLS system. तो उसमें पर जो टी फोर जीरो नाइन यानी कॉशन ऑर्डर, सतर्कता आदेश जारी किया जाएगा। सतर्कता आदेश जारी किया जाएगा कि अगले स्टेशन का जो सिग्नल है वह बुझा हुआ है, इसलिए आप वहां सतर्कतापूर्वक जाइए, उसे मोस्ट रिस्ट्रिक्टिव जो है एस्पेक्ट उसको पालन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, स्टेशन से बिना ब्रेक यान की गाड़ी थ्रू जाते समय गति डैश होगी। Speed of train without brake van while passing through station. तो क्या होता है, नॉर्मल स्पीड होता है, इसके लिए कोई स्पीड नहीं है, इसके लिए जो है गति वह सामान्य गति होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, खंड नियंत्रक प्रतिदिन डैश बजे अपने सभी स्टेशनों को सही समय की जानकारी देता है। Section controller shall transmit the correct time at dash hours daily to the all station. तो यह 16 आवर्स को दिया जाता है, 16 बजे जो है दिया जाता है हर दिन स्टेशन को, उनको सही समय का मिलान करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, खंड नियंत्रक रेल के संभाषण संचालन प्रणाली से सुसज्जित भाग पर डैश के लिए जिम्मेदार होता है। तो यह किस लिए जिम्मेदार होता है? यातायात के संचालन के लिए जिम्मेदार होता है, यातायात के संचालन के लिए जिम्मेदार होता है। Section controller is responsible for dash on a section on of a railway provided with the system of speech communication. जो संचालन संचालन पद्धति पर यह जो है मूवमेंट ऑफ ट्रैफिक के लिए जो सेक्शन कंट्रोलर होता है वह जिम्मेदार होता है। Movement of traffic, movement of traffic.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, अनुमोदित विशेष अनुदेश डैश द्वारा जारी किया जाता है। Approved special instruction are issued by CRS. CRS के द्वारा अनुमोदित विशेष अनुदेश जारी किया जाता है। नेक्स्ट है 47, विशेष अनुदेश डैश द्वारा जारी किया जाता है। तो विशेष अनुदेश जो है वह पीसीओएम के द्वारा जारी किया जाता है, प्राधिकृत अधिकारी हैं उनके द्वारा। Special instruction are issued by PCOM. Next question number 48, अवैध ब्रेक प्रमाण पत्र के लोड को स्टेशन से क्लियर करते समय यदि गाड़ी परीक्षक उपलब्ध न हो तो लोको पायलट तथा गार्ड गाड़ी की संरक्षा सुनिश्चित करेगा और गाड़ी को डैश तक लेकर जाएगा। तो गाड़ी को अगले जो है टीएक्सआर पॉइंट तक लेकर जाएगा, अगले गाड़ी परीक्षण स्थल तक लेकर जाएगा। अगले नेक्स्ट जो है टीएक्सआर पॉइंट, नेक्स्ट अगले टीएक्सआर पॉइंट तक लेकर जाएगा। यहाँ इंग्लिश में पढ़ेंगे, while clearing the load with an invalid BPC If train examiner is not available, loco pilot and guard shall ensure safety of the train and take the train up to next TXR point. Next TXR point उधर तक गाड़ी लेकर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, टीएसएल उन दो स्टेशनों के बीच शुरू की जाएगी जहां क्रॉसओवर की सुविधा है और डैश को बंद माना जाएगा। TSL is started with those station at which crossover facility are available and dash is treated as closed. तो इसमें जो है सी क्लास स्टेशन और आईबीएस जो रहता है, C class station and IBS रहता है, उसे बंद माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50, किसी ब्लॉक सेक्शन में कार्य हेतु अधिकतम डैश ट्रैक मशीनें भेजी जा सकती है। Maximum number of dash track machine can be sent for working of in a block section. तो अधिकतम जो सेंट्रल रेलवे में है वह 7 मशीनें हैं, 7 ट्रैक मशीनें एक साथ अधिकतम भेजा जा सकता है ब्लॉक सेक्शन में कार्य करने के लिए। पहले यह 5 था, अभी 7 हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे 51, ब्लॉक सेक्शन में इंजन की सीटी खराब होने पर गाड़ी की गति डैश के एमपीएच से अधिक नहीं रहेगी। तो अधिकतम गति इसमें कितना होगा, 25 के एमपीएच होता है, उससे अधिक नहीं रहेगा। Speed of train shall not be more than 25 K MPH in case of failure, visual failure in block section. तो उस समय पर जो स्पीड होगा वह 25 के एमपीएच से अधिक नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, सवारी गाड़ी में चौपहिया वाहन लगाए जाने पर गाड़ी की गति डैश के एमपीएच से अधिक नहीं होगी। Maximum speed of passenger train attached with four wheeler wagon shall be dash K MPH. तो इसमें 75 के एमपीएच होता है। अगर एक फोर व्हीलर गाड़ी अटैच कर दिया जाता है सवारी गाड़ी में तो 75 के एमपीएच से ज्यादा स्पीड नहीं रहना चाहिए। स्पीड जो होगा वह 75 के एमपीएच होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, ब्लॉक सक्षमता प्रमाण पत्र डैश निर्धारित फॉर्म पर दिया जाता है। Block competency certificate is given in the prescribed form. तो जो बीसीसी दिया जाता है, ब्लॉक कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट दिया जाता है, उसका फॉर्म नंबर होता है T one one five B, T oblique one one five B, T एक सौ पंद्रह बी, यही फॉर्म नंबर आता है और इसके ऊपर जो है बीसीसी जारी किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 54, ब्लॉक सक्षमता प्रमाण पत्र डैश द्वारा जारी किया जाता है। Block competency certificate is issued by किनके द्वारा? तो प्रिंसिपल होते हैं, प्रिंसिपल जेडआरटीआई, प्रिंसिपल जेडआरटीआई प्राचार्य होते हैं जेडआरटीआई के, उनके द्वारा यह जारी किया जाता है बीसीसी। आंसर यहाँ हो गया प्राचार्य जेडआरटीआई, प्रिंसिपल जेडआरटीआई। तो आज हमने चौवन क्वेश्चन लिए, 54 क्वेश्चन लिए हैं। इसी तरह हम और आगे सीरीज लेकर आते रहेंगे। आशा है कि आपको तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और आपकी परीक्षा में सफलता की कामना करते हुए मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू, धन्यवाद।